Everyone, welcome to physics coaching second unit last lecture 2.17। इनके अंदर दो टॉपिक हम डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। एक है एनर्जी डेंसिटी और दूसरी टॉपिक है आपकी Van De Graaff generator. तो एनर्जी डेंसिटी आपका सिलेबस का पार्ट है, जबकि Van De Graaff आप जनरेटर उनके प्रिंसिपल उनकी Working आपका सिलेबस का पार्ट नहीं है। तो आपको जो अभी ये लेक्चर से मतलब जो 110% के एफर्ट से स्टडी करना है, that is energy density. चलो तो एनर्जी डेंसिटी लेते हैं। तो मैं आपको एक इक्वेशन सिंपल बोलूँ, energy stored in capacitor, energy stored in capacitor, तो उनका इक्वेशन सबको याद होगा, है ना। एनर्जी स्टोर्ड इन कैपेसिटर, उनके इक्वेशन क्या है आपको पता है आपको, U is equal to Q square divide by two C. ये पैरेलल प्लेट कैपेसिटर के अंदर, पैरेलल प्लेट कैपेसिटर के अंदर एनर्जी कितनी स्टोर होगी, Q square divide by two C के बराबर। यस और नो, ठीक है। फिर देखो ये जो एनर्जी स्टोर हो, अगर पर यूनिट वॉल्यूम बोलूँ कि separation between two plate of capacitor is D and plate area is A, तो वॉल्यूम कितना होगा, A into A into D. तो energy stored per unit volume बोलूँ तो वो आपकी क्या होगी, एनर्जी डेंसिटी होगी। चलो तो यहाँ पे देखो एक कन्वर्जन मैं करता हूँ, तो आपको पता है ना सबको क्यू किसके बराबर होगा, सिग्मा इंटू ए के बराबर, क्योंकि सिग्मा सरफेस चार्ज डेंसिटी क्या होती है, क्यू डिवाइड बाय ए। और फिर सबको याद है कि between the plate of capacitor जो इनका इलेक्ट्रिक फील्ड होगा वो कितना होता है, sigma divide by epsilon naught. ये सबको पता है electric field between the plate of capacitor. तो sigma is equal to epsilon naught into E naught बोलूँ, यस और नो, ठीक है, epsilon naught into E naught. या तो अगर यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड ई लिखो तो आपका खाली इलेक्ट्रिक फील्ड क्या रहेगा, ई। क्लियर। चलो तो सिग्मा की जगह पे क्या आ जाएगा, एप्सिलॉन नॉट ई नॉट, या तो खाली अगर ई लिखो यहाँ पे electric field between the plate of capacitor E, तो ये क्या बनेगा, epsilon naught into E. Yes और नो, क्लियर। ये कहाँ पे, सिग्मा की जगह पे, और इंटू एरिया ए। क्लियर। चलो इनको यहाँ पर रिप्लेस करो, तो epsilon naught E A whole square divide by two C. C कौन है, capacitance of parallel plate capacitor, सबको पता है कितना है, epsilon zero A divide by T. Yes और नो। चलो तो डी कहाँ पे जाएगा आपका ऊपर, ठीक है। और अगर मैं सिंपल बोलूँ, इनको आप सिंप्लीफिकेशन करो तो आंसर आपको क्या मिलेगा, इनका सिंप्लीफिकेशन ये पता है, इनका स्क्वायर करो, इनको ऊपर लेके जाओ, जो कैंसिल होगा उनको कैंसिल करो, जो रिमेनिंग टर्म्स है वो रहेगी, तो ये वाली टर्म्स रहेगी एप्सिलॉन नॉट ई स्क्वायर, एक एरिया कट होगा, एक <clears throat> क्लियर ए बाकी रहेगा, A into A into D. तो ये आपकी क्या मिल गई, एनर्जी मिल गई। यही एनर्जी अगर पर यूनिट वॉल्यूम बोलूँ, energy stored per unit volume, तो एनर्जी डेंसिटी क्या होती है, वही एनर्जी डेंसिटी क्या होगी, energy, energy stored per unit volume, stored per unit volume is called energy density. उसी को तो आप एनर्जी डेंसिटी बोलते हो। तो देखो उसको मैं you small you बोलूँ तो स्मॉल you क्या होगा, energy stored divide by volume. Volume किसके बराबर होगा, सबको पता है, ए इंटू डी के बराबर। तो half epsilon naught E square A into D divide by volume क्या होगा, ए डी, ये दोनों कैंसिल, तो ये क्या मिल गया आपको, half epsilon naught E square. This will be your energy density. और इसको याद रखना आप, ये एनर्जी डेंसिटी के डेंसिटी का फार्मूला आपको याद रखना है। Clear? Q square by two C था, क्यू को रिप्लेस्ड किया, फिर सिंप्लीफिकेशन डिवाइड बाय वॉल्यूम किया, तो ये आपको क्या मिल गई, एनर्जी डेंसिटी ऑफ कैपेसिटर। चलो फिर नेक्स्ट है Van de Graaff generator. Van de Graaff generator, तो Van de Graaff एक जनरेटर एक डिवाइस है जिनसे ना आप काफ़ी हाई पोटेंशियल क्रिएट करते हो। कि हाई पोटेंशियल कौन सी रेंज में, ten to the power of six volt वाली रेंज में आप क्या करते हो, हाई पोटेंशियल क्रिएट करते हो, ठीक है। और इनका एप्लीकेशन कहाँ पे होगा, ये जो हाई पोटेंशियल के एप्लीकेशन है तो न्यूक्लियर फिजिक्स के लिए, न्यूक्लियर फिजिक्स के अंदर जब आपको कोई चार्ज पार्टिकल को एक्सेलरेट करना होगा तो वहाँ पे आप ये हाई पोटेंशियल यूज़ करते हो, मतलब कि वहाँ पे इनका Van de Graaff generator का यूज़ होता है, ठीक है। तो यहाँ पे एक कॉमन प्रिंसिपल है कि आपको क्या करना है, पोटेंशियल को इंक्रीज करना है। पोटेंशियल को इंक्रीज कैसे करोगे, तो चार्ज को ऐड कर करके, ठीक है। तो यहाँ पे अगर मैं आपको एक सिंपल एग्जांपल दूँ, देखो आप यहाँ पे, तो यहाँ पे देखो अगर दो शेल मैं कंसीडर करूँ, देखो यहाँ पे ऐसे एक की रेडियस किसके बराबर है, कैपिटल आर के बराबर है, इनकी रेडियस है कैपिटल आर के बराबर, और इनके ऊपर चार्ज रखा है प्लस क्यू। देखो ये वाला, ठीक है, ये एक प्लस क्यू। और एक दूसरी स्फीयर है जिसके ऊपर चार्ज आपकी क्यू के बराबर है, वो भी पॉजिटिव है और उनकी रेडियस कौन है, स्मॉल आर. ठीक है, आपको साफ साफ दिख रहा है कि इनका साइज कम है, चार्ज भी कम है। ठीक है, यहाँ पे रेडियस थोड़ी ज़्यादा है लेकिन चार्ज भी ज़्यादा है। तो इनके ऊपर जो पोटेंशियल होगा वो क्या होगा, के क्यू डिवाइड बाय आर. और इनके ऊपर पोटेंशियल क्या होगा, K Q divide by small R radius के बराबर। अगर दोनों शेल को मैं कनेक्ट करूँ, अगर दोनों शेल को मैं कनेक्ट करूँ तो चार्ज हमेशा आपकी कहाँ से कहाँ पे फ्लो करेगी, higher potential to lower potential. Charge आपका कहाँ पे जाएगा, higher potential to lower potential, ये याद रखो। अगर मैं बोलूँ कि इनका जो पोटेंशियल है वी आर, वो आपका हायर है और इनका पोटेंशियल आपका क्या है, लो। क्लियर, तो चार्ज यहाँ से यहाँ पे फ्लो करेगी। क्लियर, अगर मैं बोलूँ कि उल्टा करना आपको, ये इनके ऊपर अगर आपको चार्ज को ऐड करनी है तो ये आपकी जो वी आर हो, मतलब कि इनका जो पोटेंशियल हो इनसे क्या बनना चाहिए, ज़्यादा बनना चाहिए। और दूसरी बात कि जब भी ऐसे कनेक्ट करोगे आप दोनों स्फीयर को तो चार्ज का ट्रांसफ़र ना एक लिमिटेशन तक होता रहेगा। कब तक, जब तक दोनों का पोटेंशियल सेम ना बन जाए। जैसे ही दोनों की पोटेंशियल सेम बन जाएगी फिर से चार्ज का ट्रांसफ़र होना क्या हो जाएगा, रुक जाएगा। लेकिन हमें Van De Graaff generator के अंदर काफ़ी high potential add, high potential generate करनी है, तो हाँ वहाँ पे हम क्या करते हैं, कंटिन्यूसली चार्ज को ऐड करते जाते हैं और ten to the power of six volt में हम क्या करते हैं, पोटेंशियल क्रिएट कर सकते हैं। तो इनके एक अरेंजमेंट है कि वो अरेंजमेंट हम अगर करें तो आपकी जो पोटेंशियल होगी वो पोटेंशियल इंक्रीज होगी, क्योंकि कंटिन्यूसली चार्ज आपकी higher potential to lower potential पे ट्रांसफ़र होती रहेगी। ठीक है, और वहाँ पे वो आप उनको क्या करोगे, हाई पोटेंशियल पे जनरेट कर पाओगे वहाँ पे। तो Van De Graaff generator का प्रिंसिपल ही वही है। तो देखो यहाँ पे, तो Van De Graaff generator में क्या है आपको, ये आपकी एक बड़ी स्फीयर है जिसकी रेडियस कितनी है, कैपिटल आर के बराबर, जो पहले मैंने आपको दिखाई थी। ठीक है, ये आर, और इनके ऊपर चार्ज आपका कितना है, प्लस क्यू के बराबर। इनके ऊपर चार्ज आपकी कितनी है, प्लस क्यू के बराबर। चलो, अगर मैं इनके सेंटर में एक स्मॉल स्फीयर रखूँ जिसकी रेडियस किसके बराबर है, स्मॉल आर के बराबर, और इनके ऊपर चार्ज कितना है, स्मॉल क्यू के बराबर, तो मुझे आप खाली इतना बता दो कि ये दोनों में से कौन से स्फीयर पे पोटेंशियल हाई होगा, दोनों में से कौन से स्फीयर का पोटेंशियल हाई होगा। और जहाँ पे पोटेंशियल हाई होगा ना, तो वो higher potential to lower potential आपका चार्ज क्या करेगा, ट्रांसफ़र करेगा। तो चार्ज का ट्रांसफ़र पॉसिबल हो तो दोनों को ऐसे हम कंडक्टिंग मीडियम से कनेक्ट कर देते हैं। और दूसरी बात याद रखो कि ये बड़े स्फीयर के अंदर कौन है, आपकी स्मॉल स्फीयर है। क्लियर।
समझ में आ कि नहीं? अब देखो आपने स्टडी किया था ना कि ये अगर इनका चार्ज यहाँ पे क्यू, तो अंदर पूरी पूरी जगह पे हर एक पॉइंट पे पोटेंशियल इनकी क्या होगी, के क्यू डिवाइड बाय आर के बराबर। यस और नो? ठीक है, चलो इनके अंदर भी ये अप टू रेडियस आर तक, from the centre up to radius R तक इनका पोटेंशियल भी क्या रहेगा, के क्यू बाय आर तक। यस और नो? यस और नो? चलो तो मतलब मैं बोलूँ कि ये आपकी जो पोटेंशियल है, potential due to larger sphere, ठीक है, जिसके ऊपर चार्ज क्यू और रेडियस कितनी है आर के बराबर, तो उनका पोटेंशियल मैं मेंशन करूँ, फिर दोनों को ऐड करके देखते हैं कहीं पे क्या पोटेंशियल पॉसिबल है। तो potential due to, potential due to large shell with charge Q, और मैंने बोला इनका पोटेंशियल हर एक जगह पे अंदर कितना होगा, K Q divide by R. Surface से दूर जाओगे फिर कम होगा, तो वो इनसाइड दिस स्फेरिकल शेल कितना होगा, इनसाइड शेल और up to the radius of the shell क्या होगा, के क्यू डिवाइड बाय आर के बराबर। यस और नो? चलो फिर इनकी पोटेंशियल की बात करूँ, ए प्लस क्यू और रेडियस स्मॉल आर, तो up to small radius R इनका पोटेंशियल क्या होगा, के क्यू बाय आर. ठीक है, क्लियर, समझ में आया कि नहीं? चलो फिर जब ये बड़ी रेडियस पे जाओ आर रेडियस पे, तो ये तो जो sphere R small R radius है उनसे दूर है ना, तो वहाँ पे पोटेंशियल उनका बनेगा K Q divide by capital R. Yes और नो? ठीक है, तो potential due to, potential due to small sphere, potential due to small sphere क्या बनेगा, देखो तो दो जगह पे, एक ये वाली सरफेस पे और एक ये वाली सरफेस पे, ठीक है, clear. Due to small sphere carrying charge, charge Q, small Q and radius R, and radius small R, ठीक है। तो फर्स्ट में यहाँ पे पोटेंशियल निकालो उनकी वजह से, तो potential, potential at the surface of small sphere, small sphere of a radius small R, तो वो क्या होगा, K Q divide by small R. Yes और नो? ठीक है, फिर देखो दूसरा potential, potential at larger shell और लार्जर स्फीयर बोलो, अंदर से केविटी वाला पोर्शन है, ठीक है, लार्जर शेल, तो वो कितना होगा, of radius capital R, of radius capital R, तो वो क्या होगा, K Q divide by capital R. चलो अभी दोनों पॉइंट पे टोटल पोटेंशियल निकालनी है, ठीक है। ये, ये लार्जर जो शेल है उनकी रेडियस पे आपको टोटल पोटेंशियल निकालना है और दूसरा ये स्मॉल are पे आपको टोटल पोटेंशियल निकालनी है। याद रखो ये वाली सरफेस पे और ये वाली सरफेस पे ये बड़े शेल की वजह से आपका पोटेंशियल क्या रहेगा, के क्यू बाय आर. ये स्मॉल शेल का, स्मॉल स्फीयर का पोटेंशियल चेंज होगा, स्मॉल रेडियस आर पे क्या रहेगा, के क्यू बाय आर, और ए वाली सरफेस पे कितना बनेगा, K Q divide by capital R, ठीक है। तो टोटल पोटेंशियल निकालूं मैं अभी ए वाली सरफेस पे, देखो यहाँ पे लार्जर शेल पे तो इनका पोटेंशियल तो कितना है, K Q divide by R, लेकिन आपकी जो स्मॉल शेल है उनका पोटेंशियल वहाँ पे कितना है, K Q divide by R. तो ये वहाँ पे पोटेंशियल मिलेगा कि नहीं आपको, क्लियर। फिर अंदर देखो तो ये अंदर वाले स्फीयर पे बड़े शेल की वजह से पोटेंशियल कितना रहेगा, K Q by capital R, ठीक है, और स्मॉल की वजह से क्या होगा, K Q divide by small R, yes और नो, ठीक है। ये टर्म्स में खाली चेंज है। चलो तो यहाँ पे ध्यान दो, वही मैं कर रहा हूँ, ठीक है। तो potential on the shell of radius R, total potential, total potential on the shell of radius capital R, तो वो क्या बनेगा, तो we are बनेगा, किसके बराबर, ए प्लस ए, तो K Q divide by R plus K Q divide by R. आपको दिख रहा है K Q common, sorry K by R common कर सकते हो, खाली के कॉमन करो तो Q divide by R plus small Q divide by capital R, ठीक है। तो ये आपकी बड़ी शेल पे पोटेंशियल बन गया। फिर देखो next, potential on sphere of radius small R, potential on, potential on sphere of radius, radius small R, तो वो क्या होगा, we are. चलो वहाँ पे पोटेंशियल बड़े शेल की वजह से K Q divide by R और स्मॉल स्फीयर की वजह से K Q divide by small R, तो K Q divide by capital R plus K Q divide by small R. So this will be, K common करो यहाँ पे भी, तो के कॉमन करोगे तो के कॉमन होगा तो Q by R plus Q by small R, ठीक है। इक्वेशन नंबर वन और इक्वेशन नंबर टू। चलो दोनों इक्वेशन चेक करके मुझे बताओ कि ये दोनों में से पोटेंशियल कौन सी ज़्यादा है।
तो देखो K K Q by R, Q by R, Q by capital R, Q by small R. ये स्मॉल आर कम है तो ये पूरी वैल्यू बड़ी बनेगी कि नहीं, और ये वैल्यू ज़्यादा होगी तो यहाँ पे ये वैल्यू क्या बनेगी, स्मॉल बनेगी। यस और नो, ठीक है। तो ये जो small potential at the red on the surface of small sphere radius R है वो इनसे क्या बनेगी, ज़्यादा बनेगी। मतलब in short V R will be greater than V R. Small sphere पे रेडियस, स्मॉल स्फीयर पे पोटेंशियल क्या बनेगा आपका, ज़्यादा, और लार्जर पे क्या बनेगा, कम। तो चार्ज आपकी ये वाले स्फीयर से कहाँ पे जाएगी, ये वाली शेल पे जाएगी कि नहीं, यस और नो, है ना, ठीक है। चलो तो उनका पोटेंशियल डिफरेंस निकालते हैं। देखो तो पोटेंशियल डिफरेंस निकाले, V R potential on the sphere of small sphere या तो sphere with radius small R minus V R. आपको पता है यहाँ पे V R is greater than V R, ठीक है। चलो तो ये क्या मिलेगा, तो के क्यू के कॉमन था, Q divide by R plus Q divide by R minus K यहाँ पे भी कॉमन था आपका, ठीक है। तो ये क्या था, Q divide by R plus Q divide by capital R. ये देखो ये खाली डिफरेंस है, है ना, इसीलिए तो ये पोटेंशियल ज़्यादा है। तो के आपकी कॉमन निकल जाएगी, ठीक है, के आपकी क्या होगी, कॉमन। और देखो दूसरा, इनको सिंप्लीफाइड करोगे ना तो ये क्या रहेगा, देखो Q divide by R plus Q divide by R minus Q divide by R minus Q divide by R. तो ये तो आपका क्या हो जाएगा, कैंसिल, ठीक है। तो ये क्या मिलेगा, Q by R minus Q divide by capital R. चलो क्यू भी कॉमन निकलेगा आपका, तो K Q divide by one upon R minus one upon R. तो this will be potential difference between small sphere and larger shell. Clear, yes और नो, <clears throat> समझ में आ कि नहीं? तो यहाँ पे ये आपका पोटेंशियल डिफरेंस मिलेगा, ठीक है। तो चार्ज आपकी ये स्मॉल स्फीयर से लार्जर शेल पे ट्रांसफ़र होगी। अभी ये जो अरेंजमेंट है ना वो एक डिवाइस के अंदर क्रिएट करना है, ठीक है। तो वो डिवाइस कौन है आपकी, Van de Graaff generator. Clear? तो चलो Van de Graaff generator का कंस्ट्रक्शन और उनका Working देखते हैं। यस, क्लियर? चलो, और अगर आप बोलो कि सर दोनों कनेक्ट करें और चार्ज कब तक ट्रांसफ़र होगी, जब तक दोनों का पोटेंशियल हो। लेकिन जैसे ही मैं यहाँ पे थोड़ी चार्ज ऐड कर दूंगा ना तो फिर से ये कहाँ पे बन जाएगा, हायर पोटेंशियल पे, तो फिर से चार्ज ट्रांसफ़र होगी। तो कंटिन्यूसली हमें यहाँ पे चार्ज को ऐड करना पड़ेगा, ठीक है, तब जाके वो क्या बनती रहेगी, हायर पोटेंशियल पे। चलो Van de Graaff generator के ऊपर तो देखो यहाँ पे Van De Graaff generator का आपको कंस्ट्रक्शन दिखा है, ठीक है, और Working में एक्सप्लेन करूँगा। तो Van De Graaff generator के अंदर एक स्फेरिकल कंडक्टिंग शेल होगी जिसको काफ़ी हाइट पे माउंट किया है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो कि ये ग्राउंड से काफ़ी हाइट पे उनको माउंट करके रखा है, ठीक है। और ये जो कॉलम होती है ना, ये जो कॉलम होगी कि जिसके ऊपर आपकी बड़ी शेल को जो माउंट किया है, तो एक कॉलम कौन सी होगी, नॉन कंडक्टिंग मतलब इंसुलेटिंग होगी, ठीक है। क्लियर, समझ में आ कि नहीं। फिर उनके अंदर ना दो पुल्ली रखी है, देखो एक पुल्ली यहाँ पे और एक सेकंड पुल्ली ये वाली, और ये दोनों पुल्ली के ऊपर एक यहाँ पे एक इंसुलेटिंग मटेरियल मतलब कि रबर की या तो सिल्क की वहाँ पे बेंड वाइंड अप करके रखी है कि जैसे ही ये रोटेशन स्टार्ट होगा तो बेल्ट भी उनके ऊपर क्या होता है और घूमेगा, ठीक है। तो ये दोनों पुल्ली के अंदर ये आपकी सेंटर पुल्ली होगी इनके सेंटर पे, और ये जो सेकंड पुल्ली होती है वो मोटर ड्रिवन है, मतलब उनसे आप क्या उन उनके साथ एक मोटर कनेक्टेड होगी और वो मोटर ये पुल्ली को क्या करेगी, घुमाएगी। क्लियर। तो ये पुल्ली घूमेगी तो साथ में उनके ऊपर बेल्ट है, बेल्ट की वजह से ये वाली पुल्ली भी आपकी क्या करती है, घूमती है। चलो समझ में आ कि नहीं। फिर ये जो ग्राउंड के ऊपर जो पुल्ली है उसको यहाँ पे सोर्स के साथ कनेक्ट किया है, तो सोर्स से क्या होगा कि इनको इनको चार्ज मिलेगा, जो भी चार्ज इनको मिलेगा, देखो ये काउंटर क्लॉकवाइज घूमने वाली है, ठीक है, जो भी चार्ज इनको मिलेगा वो चार्ज कहाँ पे होगा, बेल्ट के ऊपर, ठीक है। और जैसे ही ये पुली ने घूमना स्टार्ट किया तो वो बेल्ट के साथ आपकी चार्ज भी कहाँ पे जाएगी, ऊपर, मतलब ये स्मॉल स्फीयर जो आपकी प्रिंसिपल के अंदर स्मॉल स्फीयर थी उनके ऊपर ऐड होगा। और यहाँ पे एक हमने क्या रखा है, एक कंडक्टिंग ब्रश रखा है, ठीक है। ये कंडक्टिंग ब्रश क्या करेगा, जैसे ही चार्ज ऊपर आएगा ना यहाँ पे, ठीक है, तो वहाँ से चार्ज को कहाँ पे लेके जाएगा, ये बड़े वाले शेल के ऊपर। फिर देखो फिर से बेल्ट खाली हो जाएगा और वो घूम के फिर से यहाँ पे नीचे ऐसे, और फिर से यहाँ से चार्ज मिलेगा, फिर से ऊपर जाएगा। तो कंटिन्यूसली आप क्या कर रहे हो कि ये जो इनर पुली है वो आपके प्रिंसिपल के अंदर जो इनर स्फीयर था ना वैसे काम कर रहा है। जैसे इनके ऊपर चार्ज आ जाती है तो ये कहाँ पे बन जाती है, हर पोटेंशियल पे, और हर पोटेंशियल पे बनने की वजह से चार्ज आपका कहाँ पे ट्रांसफ़र होगा, आउटर सरफेस पे, ठीक है, आउटर शेल पे। तो आउटर शेल पे आपकी कंटिन्यूसली चार्ज ऐड होने होने से यहाँ पे इनका काफ़ी ज़्यादा पोटेंशियल बन जाता है। और यही पोटेंशियल का यूज़ कहाँ पे होता है कि आपकी जो चार्ज पार्टिकल है उनको एक्सेलरेट करने में। समझ में आ कि नहीं, क्लियर समझ में आ कि नहीं। तो एक सिंपल Van De Graaff generator का Construction एंड Working है, तो आपको नोट्स में मैंने यहाँ पे दे के रखा है, ठीक है। तो आप एक बार खाली रीड कर लोगे तो अभी समझा दिया मैंने, तो आपको भी वो समझ में आ जाएगा। क्लियर, यस और नो, ठीक है। तो ये जो Van De Graaff generator है उनकी प्रिंसिपल और उनकी Construction Working यहाँ पे आपको करनी नहीं है बोर्ड के लिए, लेकिन जस्ट एक बार खाली देख लेना, ठीक है, तो नॉलेज भी मिल जाएगा आपको।
और दूसरा कि <clears throat> आपको अगर इन केस अगर पूछे तो आप आंसर भी लिख पाओ, यस और नो। तो यहाँ पे मैं वाइंड अप करता हूँ सेकेंड यूनिट को, क्लियर। तो हंड्रेड परसेंट अपना सेकेंड यूनिट यहाँ पे कंप्लीट। एनर्जी डेंसिटी का टॉपिक आपके सिलेबस में, वो आपको प्रिपेयर करना है। ओके, चलो bye, have a good day.